सो देखो यार आज तक तुमने बहुत सारी गने चलाई होंगी और ये बात तुम्हें भी पता है कि एक गोली में बिना हेडिके बंदो को मारना इंपॉसिबल है और इसी इंपॉसिबल को पॉसिबल बनाया है चार्जबश्टर गन ने जो की एक गोली में बंदे को मारने का पावब रखती है मतलब एक गोली और बंदा Khotami मैं देखो गन को चलाने के बाद सबसेयादा उन बंदों को फायदा होने वाला है जिनके फोन का ना RAM बहुत कम है और फिर उन बंदों का होने वाला है जो गेम में बहुत कम पैसे लगाते हैं या ये बंदों का फैदा होने वाला है जो transistor ना फ्लीज भिए भी फ्लीज अच्छा कि अठीं आ लगा तु आ धर खेल भट आप पेmyr पीरो के लिए पिरो का दिन आता है मेरा भी दिन आएगा मैं भी इन पीरो पीरो अच्छे खुमस्त मस्त कप्र पैन के खेलूँगा और फिर में आपको आके जरूर दिखाउंगा और हां वैसे भी एडम देखके नूप समझे क्या फिरो है मैं बीडियो वेज़ रहा हूँ व वह भाई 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 अभी क्या बात है तेरा गेम फिल तो सच में काफी अच्छा हो गया है भाई कर दोगे मेरी करने राइक होगा तो मैं जरुरा आजए इस सेक्रस्राइब करने को सबस्क्राइब करते हो और वैसे लायते इंतलो मैं किसी Só सबस्क्राइब किया ना मेरे को मैं काफी खुश हो जाओंगा और वैसे भी देखते हैं कितने बंदे अग्राइब करते हैं अगर आप बोलते हो तो फ्लिज द्यू बंदे बीदे देख रहे हो ना इस वीडियो को प्लीज यार जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और उसकी मैं वीडियो की लिंक देता हूँ आपको वीडियो की और चैनल की जो भी हो उसका लिंक मैं आपको डिस्किप्शन में देता हूँ प्लीज यार जाके सब्सक्राइब कर दो भाई यह मुझे सब चिढाते थे जब मैं एक गोली में किसी को नहीं मार पाता था तो और अब मैं उन सब को चिढाऊंगा जो वन टैप नहीं मार पाते हैं तू नहीं चिढा पाएगा क्योंभी यह ऐसा कौन सा वीडियो डाल ले वाले हो जिससे कि सारे बंदे वन टैप मार पाता सीख जाएंगे एक ऐसे गन जिससे कि तू एक गोली में एक गोली में बंदे को मार सकते हो जिसका नाम है चार्ज बश्टर गन तो बेसिकली इस गन के चार डिसएडवांटेजिस होने वाले हैं जिसको मैं एक एक करके एकस्प्लेंड करता हूँ जिसमें आपको कम से कम दो सेकेंड तक गन को होल्ड करना पड़ता है तब जाके आप सामने वाले बंदी को एक गोली में फिनिस कर सकते हो अब बात करते हैं डिसएडवांटेज नमबर टू की जो की है फूल कंट्रोल जैसे बाकी सारी गन्स में डिफॉल्ट एम वर्क करता है इसमें आपको वो चीज़ देखने को नहीं मिलने वाली जो की एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है इसी के साथ हम बात करने वाले हैं डिसएडवांटेज नमबर थ्री की जो की होने वाला है मुवमेंट स्लो डिवरिंग चार्जिंग करेगा मतलब सिंपल जी बात है आपके हैड नहीं लगने वाले बाकी बात करें इस गन के बारे में तो ये गन फायर है बोस बिल्कुल अपने केजिएफ के रोकी भाई जैसी मुझसे दोस्ती कर सके ऐसा कोई गन नहीं और मेरी दुस्मनी जेल सके इतना किसी गन में दम नह इस गन का यूज करना ना बहुत असान है क्योंकि देखो यार मैंने तुम्हारी आदी प्रॉब्लम्स ना पहले ही खतम कर दी उसकी डिस एडवांटेजिस बताके मतलब ना अब तुम्हों गल्तिया नहीं करोगे तो अब मैं तुम्हें बताता हूँ ना जो मैंने 50% तुम तुम्हें मैं बताने वाला हूँ काैसे तुम इस गन को यूज कर सकते हो और फिर तुम बनोगे मिश्टर पॉफेक्ट तो अगर तुम्हें ये गन मिलती है तो तुम्हें सबसे पहले करना क्या है बंदे को मारने के लिए कम से कम 2 सेकेंड तक ना तुम्हें फायर बटन को वोल्ड करके नहीं रख सकते हो, क्योंकि 5 सिकेंड बार गन अपने आप डिस्चार्ज हो जाती है, फिर तुम्हें वापिस से इसे चार्ज करना पड़ेगा, तो ये चीज तुम ध्यान रखना, तो ये तो मैंने तुम्हें बता दिया कि तुम्हें इस गन को यूस कैसे करोग और ये एक ट्रिक भी है, आप इसको ट्रिक बोल सकते हो, ठीक है, आपको इसमें करना क्या है, आपको जंप करके न, मतलब आपको चार्ज करते करते जंप करना है, आप जंप करो और उसी समय चार्ज करो, तो आप जैसे ही नीचे आओगे आप तुरंत आप उस समय फायर कर सकते हो यह बिल्कुल ध्यान रखना है आपको कि चार्जिंग करते लिए आपकी जो मुवेंट है वो काफी स्लो हो या थी है जो पसंद आया हो या फिर मुझसे कुछ सिकायत कर नहीं हो तो डिस्कूर डाउलोड कर लेना या फिर सिकेंट चनल पर आजाना वहाँ पर 15 का reply करेंगे और बात करेंगे आजो लोग चनल को subscribe करना मत भूलना यार इस चनल को subscribe करने के लिए मैंने बोला ही नहीं स्वरी मैं भूलिया भाई इस चनल को subscribe करो यार और इस वीडियो को like करो और हाँ मेरे पास और भी बहुत सारी टिप्स हैं क्योंकि मैं प्रसनली अभी के समय में इस गन को बहुत टाइम से यूज कर रहा हूँ तो अभी भी मेरे पास लगबग चार टिप्स हैं तो अगर इस वीडियो पे कुछ अच्छा कासा रिस्पोंस आता है मैं सिकेंट पार डाल दूँँगा और ना मैं अपने सिकेंट चैनल पे जो टिप्स वाली वीडियो होंगी उसको डाल दूँगा मत पूरी के पूरी वीडियो देख के जाओ गए ? फटा फट निकलो और हाँ तुम्हारे भाई ने फ्री फैर के ऊपर कुछ साइरी बोली है तो जाके सीकंड चैनल पे देख जरूर लेना